वाहे गुरू साहिब जी तान वाहे गुरू साहिब जी गुरू प्यारी गुरू सवारी साथ संगत जी अज असी जो विशा आप जी दे नाड सांजा कर जा रहे हैं ओ विशा है साड़ा मानुख देदा पाव मानस जनमदा जितनी चरासी लाख जून है इस दे विच्चों जो सबना दासरदार है ते सबना जीव जनतान जिड़ा काबू रख सागदा है ते सबना उपर जिस्दा हुकम चल रहा है सो मानक देए है ते इसे दा नाम मानस जनम किहा है यह मानस जनम बहुत बड़ी दुरलब चीज है ते बड़े पागानार प्रापत हुया है जिवें पगत कबीर साहिव जी अपने सलोका रहीं फरमाँ देगान कबीर मानस जनम दुलंब है होए ना बारै बार जियों बानभाल पाके पोए गिरह है बहुर ना लागह डार सो एह मानस जनम दुरला बचीज है जे इसनू पांग दे पाड़े गवा देए तां प्रमाथमा नार फिर कदी भी मिलाप नहीं उन्दा अते जीव बड़े लम्मे गेड जुना बिच पै जान्दा है सो इसम जनम दे मिलन दा कम जिसलई के एह प्रापतोया है गुरु जी ने सानू गुर्वाक गुर्बानी रही फुर्माया दस्या है असी निता प्रती रह रासहब जीदी बानी विच पढ़ दे अते सुन दे हाँ सत्गुरु जी फरमों दे पई परापत मानुख दे हुरिया गोबिंद मिलन की इह तेरी बरिया अवर काज तेरे किते नकाम मिल साद संगत पाज केवल नाम इत्थे ही बासने ही तुलसी दासने एक दुरा बड़ा ही कमालदा लिखिया है ओ केंदे हन नावलाख जालको जनत है सतावर बीस बखान एक आदसी कीट परेंग है जंगम बीस बखान बीस लाख पास जून है चतर लाख नार हुई इन में जो राम्य पजय तुलसी तान है सोई कबीर साब आंदे हने माफ करना तुलसी दास जी फरमोंदे दोरे विच्चे के बहुत जुना हन जो जीव जालबे चरेंदिगा हन उनना दिया में नौ लाख किसमा हन एकादसी कीट परेंग है कीडे परेंग जंगम इनन दिया में बहुत लखादसाब नार जो किसमा हन फिर के बीस लाख पस जून है बी लाख के जो पसू समान जूनी है ते चतर लाख नार हुई के दे लखाँ ही जडे नार हन उ चतर हन स्याने हन बडे ही चतर हन चलाक हन पर केंदे इनना सारियां विच्चों इन में जो राम में पज़े जड़ा इनना चून वही गरू परमेशर नुजाद करदा है तुलसी तान है सोई केंदे यो तान है साथ गरू बिलावल राग विच चुथे पात्षा भी फरमोंदे हन मानस जनम हर पाईय हर रावन देरा राम गुर्मक मिल सोह अगनी रंग हुए कनेरा राम इना तुका विच गुरू जी ने मानस जनम परमात्मा दे मिलन ले दस्या है ते किहा है के वाहिगरू दे मिलन दा तेरा एहो वक्त है तान ते होर कम दुनिया दी प्रीत वाड़े तेरे किसे कम आउन वाड़े नहीं हन तान ते साथ संगत विच पहुँच की मिलके केवल परमात्मा दा नाम जाप सो जे नाम जपो ताही मानस जनम सफला है ते इस जनम वेच ही जीव पजन बंदगी कर सकदा है होर कोई जून में बंदगी नहीं कर सकदी उन्जता सारी स्रिष्टी ही उस वाहिगरू परमात्मा नू जाद करन वाड़ी है जमें साथ गुरू फरमोंदेहन गावन तुदनो खानी चारे परंतु बंदगी करके परमेशवर वाहिगरू नाड मिला पून वाड़ा एहो जनम है इसे वास्ते इह जून मानस गुरू जी ने सारिगा जूना दी सरदार अते उत्म कही है जिवें आसा रागविच पंचम गुरू देव तानुगरू अरजन दे माहराजी फरमोंदेहन अवर जून तेरी पनहारी इस तरती मेह तेरी सिकधारी होर सारिया जूना इस दी टेहल करन वाड़िगा हन ते सरदार ताही सरदार कहून दे लाइक हो सकदा है जे सरदारी वाड़े काम करे जे ऐसा नहीं करदा ता कहदी सरदारी है गुरू जी गुरू गरंसाय महराजी विच पैरो राग विच कबीर सह्व जीदा एक बचन है गुर सेवा ते पगत कमाई तब इह मानस दे ही पाई जे गुरू जी दी सेवा करिये पगती करिये तां समझो मानस दे ही पाई है जे पगती नहीं कर दी तां गुरू जी कहने लाख चवरासी परमतियां दुलब जन्म पाई हुए नानक नाम समालतू सो दिन नेडा आए हुए सो जीवनों चाहिए के मानस जन्म पाकी पगती करे क्योंके अगे चुरासी लाख जुना दे गेड विच परम आया है ताही एह जन्म सफलो सकदा है नहीं ते एमे ही जावेगा जिमे मारू राग विच आप नरैन कला तार जग मेह पर वरेयो तान गुरू नानक पात्षा जी फुरमान कर दे हन खार समुदर टंडोली है एक मनिया पावै दोए दिन चार सुहावना माटी तिस खावै फिर गौडी राग विच पंचम गुर्देव पात्षा फरमान दे हन दुलब देह पाई वडपागी नाम नजपह ते आत्म काती मर नजाही जिना बिसरत राम नाम भिहून जीवन कौन काम रहाओ खात पीत खेलत हस्त बिस्तार कवन अर्थ मिर्तक सीगार जोना सुनह जास परमानन्दा पस पंकी त्रिक्द जोनते मन्दा फिर साथ गुरू अगे गौडी राग विच पंचम गुर्देव फिर फरमान देखन अनक रसा खाए जैसे टोर मोह की जेवरी बदेव चोर मिर्तक देह साथ संग भिहुना आवत जाद जोनी दुख खीना रहाओ अनक बस्तर सुन्दर पहराया जिवन डरना खेत माह डराया सगल सरीर आवत सब काम निफल मानक जपै नहीं नाम साथ गुरू इर्थे भी कहें देहां कि ओहो बिना ही अर्थ दे ये सरीर चला जानदा है जो नाम नहीं जापदा अगे आसा रागविच तीजे गुर्देव तानगुरू अमरदास महराजी फरमाँ देहन साथ गुरू जी फरमारे मन चंचल बहु चोटां खाए एत्थों शुड़के आ ठावर न पाए गर्ब जोन विस्टा का वास तित कार मनमुख करे निवास एना गुरू उपदेशां तों पता लगदा है के पजनतों बिना एह जीव कितना ने कमा ते अपावन है बलकी मुर्दे दे तोल है जैसे गुरू जी बावन अक्री विच्वी फरमोंदेखंत अत सुन्दर कुलीन चतुर मुखं यानी तनवन्त मिर्द तक कही ऐनान का जेह प्रीत नहीं पगवन्त इसदा ओना ताहीं सफला है जे रसना द्वारा सिम्रन करदा है फिर गौडी बावन अक्री विच्वी पंचम परमाद्शा तानुगरू अर्जन देमाराजी दा फरमाने है आया सफल ताहू को गनिगें जास रसन हर हर जस पनिगें आये बसह सादू कै संगी अन दिन नाम ते आवह रंगी आवत सो जान ना महराता जाको दया मया बिदाता एक है आवन फिर जोन ना आया नानक हर के दर्स समाया गुरू जी दे सेख मुर्दा पानू गुर उपदेश द्वारा दूर करके आपने अंदर जीवन कनी पैदा कर दे हन आप तरके हो उर्ना नू तार दे हन जिमें पाई गुर्दास जी अपनी पहली वार विच पौडी तीजी विच लिख दे हन चवरासी लाख जोन विच उत्तम जनम सो मान सदे ही अखी वेखन करन सोन मोख सुब बोलन बचन सने ही हथी कार कमावनी पैरी चल सात सांग मले ही किर्त विर्तकर तर्मदी खाट खवालन कार करे ही गुर्मख जनम सकार था गुर्बाणी पड समझ सुडे ही गुर्पाई संतुष्ट कार चर्णा मृतले मुख पवे ही पैरी पवण नशूडी है कली काल रहरास करे ही आप तरे गुर्सेख तरे ही हाँ olması जी, गुरू जी दे सेख इस परकार मानस जनमनों पाके तर्मदी किर्त करके साद संगटनों शकाके परसन हन देहन ते आप बानी पड़के सची वस्तूदी प्राब्ती कर देहन ते हुर्णानों गुर उपदेश द्वारा प्राबती करा के परसान हुन देखन सो ऐसा करन करके ही मानस जनम सफला हुन दा है तांती हर एक जीवनों चाहिए के गुरु जी दे उपदेशानों कमोंदा हुया पगती करके मानस जनम सफला करे इत्थे पगत जी जिवें अपड़ी एस कताब दे लिखन सार अपणियों मर्यादा नबोंदेखन कदे दोरा, कदे शांद, कदे सलोक ते कदे कुई कबता दे रूप वेच कुझ लाइना लिखदेखन इत्थे वी एस मानस जनम जो सरलेख है इस दी समापती ते एक कुंडलिया शांद लेखदेखन आउ त्यान देना जिस दियां शे को लाइना है पगत जी फरमाउंदेखन पाया मानस जनमनू आया विचसंसार सेवन कीती गुर्जन गाफल विचसंसार नसुद बुद कुश बीचारे रास न कीती त्यार नाम जम तके मारे कहे पगत का विदास सफल जगताही आया चर्न गुरादे लग जिसे तान नाम नू पाया वाहिगुरु जी का खलका वाहिगुरु जी की फते